ऐसा ऐसा एडिटोरियल, ऐसा ऐसा एडिटोरियल, मजा आ जाएगा दिल को देख के, कहोगे। और सारा का सारा एडिटोरियल या तो ज्योग्राफी से प्रेरित है, या तो साइंस टेक्नोलॉजी से प्रेरित है, या तो एनवायरनमेंट से प्रेरित है, या तो इकोलॉजी से प्रेरित है, या तो सोशल से प्रेरित है, लेकिन जो भी है जबरदस्त है। और ये सब रिस्पॉन्सिबिलिटी इस पिछले दो से तीन दिन में खत्म करना इसको है। आपका पूरा एडिटोरियल ही लेकर आए हुए हैं और सब जनसत्ता का one of the best. Clear है? चलिए करेंगे इसको शुरू, लेकिन इससे पहले एक बार कॉपी पे आते हैं। सबसे पहले एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड। हाँ सोनू जी कहां है? खड़ा होइए। भूमिका कहां है? मैंने बिंदु का अंडरलाइन कहां किए हैं? स्टार मार्क क्यों? हैशटैग क्यों? इस तरीके का साइन देना क्यों? मैंने तो बताया था नहीं देने के लिए। आप यहां पे तो सही किए हैं, ये पॉइंट पॉइंट दिए, ये तो ठीक है, लेकिन फिर ये स्टार मार्क क्यों, एरो क्यों? गप नहीं कीजिए प्लीज, देख लीजिए, सीख लीजिएगा दूसरे से भी। क्लियर है? एक तो पहले ये आप ऑफिस में मिलिएगा हमसे, पकड़िए बैठिए, चलिए ऑफिस में मिलिए, पकड़िए जल्दी, तेजी से पकड़िए, समय नहीं है। तीसरा, आ, शिवम जी कहां खड़ा होइए। शिवम जी सबसे पहले जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है ना, शुद्ध लिखना शुरू कीजिए। और शुद्ध लिखने के लिए इससे बड़ा ब्रह्मास्त्र धरती पे नहीं है, एडिटोरियल। अब एडिटोरियल इसलिए पढ़िए कि मुझे सीखना है, एडिटोरियल इसलिए पढ़िए क्योंकि मुझे सीखना भी है और सही लिखना भी है। अंडरलाइन वो आप मत कीजिए, अंडरलाइन हम कर लेंगे, वो टेंशन आप नहीं लीजिए। मुझे सीखना भी है sujeet sir और लिखना भी है, इसके लिए आज से आपको एडिटोरियल पढ़ना है। ये अपने दिमाग में ले जाकर सेट कर दीजिए, क्योंकि राजनीति भी आप सही से नहीं लिख पा रहे हैं और उसमें भी जब क्वेश्चन ही आपका गलत है, देखिए है ना, क्या चेक करेगा इंसान कॉपी आपका। क्लियर है ना? सुधार होगा ना? इस बात को आप नोट डाउन कर लीजिएगा। आप देखिए कितने शब्द के लिए है, दो सौ शब्दों के लिए, एक पेज, दो पेज, तीन पेज, चार पेज, चार सौ शब्द में आप लिखा हुआ आंसर।
ज्यादा पॉइंट
आप शब्द भी गिनिएगा ना आप इसमें तो 300 प्लस शब्द होगा। आप खुद गिन लीजिए अभी और बता दीजिए हमको। हम देखिए, मेरा फीडबैक देना ये नहीं है कि आपको डिमोरलाइज करना या डिप्रेशन में ले जाकर छोड़ देना। मेरा फीडबैक देना इसलिए है क्योंकि हर दिन इस पे काम करके हमें आगे निकल जाना। ये जब सही होगा ना तभी इंटरव्यू कॉल आएगा। ये सही नहीं होगा धरती पे कोई ब्रांडेड टीचर से लेकर इंस्टीट्यूट आपको इंटरव्यू तक नहीं पहुंचा सकता। बच्चे का इंटरव्यू ले सकता है, इंटरव्यू तक उसको पहुंचाने की काबिलियत नहीं है। ये जब तक सही नहीं होगा। Answer writing ये आप समझ जाइए, SDM equal to answer writing, दूसरा कोई ऑप्शन नहीं। पीटी का क्या नंबर जुड़ रहा है क्या आपके सामने है? अरे 35 नंबर तो कम से कम इंटरव्यू में देगा ही देगा मिनिमम, और मैक्सिमम लेने के लिए मेहनत करना है। अगर ये अच्छा नंबर आ गया, मान लीजिए 600 नंबर ले आए पीटी में, सॉरी मेंस में, उसके बाद क्या कम नंबर भी आएगा फिर भी टॉप में रहिएगा। इसको इतना इंक्रीज कर दीजिए, इतना इंक्रीज कर दीजिए कि इंटरव्यू में कम नंबर भी आएगा ना तब भी आपका सिलेक्शन होगा, धरती पे कोई नहीं रोके, है ना। तो ये चीज देखना। अब देखिए अशुद्धि पे ही आपका आज काम किए हम, आपके ऊपर जितना देखिए ना सब अशुद्ध लिखा हो, क्या लिखे हैं आपको खुद ही पता नहीं चल रहा है कि नहीं। चलिए लीजिए फीडबैक पढ़िए अपना। नेक्स्ट अंजलि, कहां अंजलि, खड़ा हो। सबसे पहले कई बार ये तीसरा बार, बैठिए ना शिवम जी बैठिए आप, कई बार आपको बता चुके हैं अंजलि बाबू कि प्लीज अंडरलाइन करना सीखिए। हम सब कुछ है एक ही तरह से, इधर मोबाइल फेंक देंगे हम, मेरे क्लास में मोबाइल एकदम नहीं। आप चिढ़ाते हैं हमको तो फिर आप इतना समझदार डिजर्विंग कैंडिडेट होके इस तरीके से हरकत करते हैं, शर्म आनी चाहिए आपको। जिंदगी चौपट हो रही, मोबाइल में लगे हुए, सोचो ना, बता रहे हैं, बताने से भी सीखता है इंसान की नहीं कि फीडबैक ये है, मुझे नेक्स्ट टाइम में नहीं करना, ये सब आपकी है, मैं अपने लिए कर रहा हूं क्या? क्या काम है चेक, एक तो कोई टेस्ट ले नहीं रहा पूरे Patna में, आपको ले के फीडबैक दे के समझा के फिर आपको दे रहे हैं। कौन करता है इतना, क्यों करेगा आपके लिए इतना? पैसा आके भर दिए हैं हमको 20,000, हो गया, पास किए तो आपकी किस्मत है, फेल किए तो घर जाइए। देखो अंजलि, सबसे पहले अंडरलाइन, अभी से ही पूरा लाइनिंग को नहीं अंडर, अंडरलाइन करना जैसे लोग करते हैं, बस एक वर्ड को, क्योंकि ज्यादा अंडरलाइन करेगी ना तो उसको इरिटेटिंग लगेगा। क्यों? क्योंकि हमें हमेशा ध्यान रखना कि जो कॉपी मेरा चेक कर रहा है वो 60 साल का बूढ़ा है और इतना मोटा चश्मा पहने हुए, तो ज्यादा अंडरलाइन कीजिएगा ना तो एक दूसरे में जाके चिपकेगा और उसको फिर लगेगा इरिटेटिंग कर रही है, थोड़ा मतलब क्या है, ज्यादा लोभ दे रही है। इसलिए बस शब्द को करना, और अगर ज्यादा करना है तो फिर क्या कीजिए, इन्वाइटेड कोमा से वो पूरे लाइनिंग को कर दीजिए, वो वन ऑफ द बेस्ट रहेगा। ये करना शुरू कीजिए। एक तो ये गलती है आपकी, बाकी भूमिका उनका <coughs> बिल्कुल सही है। <coughs> थोड़ा सा अशुद्धि पे आपको ध्यान देना, आपको भी थोड़ा सा न्यूज़पेपर में ध्यान देना होगा, ठीक है ना। तीसरा, जब आप लिखने लगती हैं पॉइंट में आंसर, तो ध्यान रखा करो दो से अढ़ाई लाइन, पॉइंट वाला आंसर दो से अढ़ाई लाइन, तीन तो गलती से नहीं जानी चाहिए। अगर तीन गया तो फिर पॉइंट का वो रहा का, वो तो पैराग्राफ में कन्वर्ट हो गया आपका, फिर आप पैराग्राफ की तरह लिखो, है ना। बस पॉइंट का मतलब क्या है, बटर का मतलब क्या है, एक केजी दूध है उससे बटर कितना निकलेगा, सौ दो सौ ग्राम। अगर आपका आधा केजी बटर निकल रहा तो इसका मतलब है कि उसमें क्या है, मट्ठा भी मिक्स है, तभी तो उतना चला जा रहा है ना। और वो रहेगा तो कोई मतलब ही नहीं, कोई लेगा ही नहीं बटर। वैसा बटर है लेकिन उसमें मिक्स है, और मिक्सिंग कोई पसंद नहीं करता है ना। चलिए बैठिए, प्यार से करते हैं नहीं, गुस्साते हैं तब आप शांत होते हैं, क्या करें, हम नहीं चाहते। नेक्स्ट, आशुतोष जी खड़ा होइए, कहां आशुतोष जी, कहां है राणा जी, खड़ा होइए। प्रदूषण गलत लिखे हैं, बोलिए इतना बड़ा माफी है, आपको भी क्या करना है, अशुद्धियों पे ज्यादा ध्यान रखना। देखिए ना पूरा प्रदूषण को बर्बाद करके रख दिए, बाकी लिखे हैं परफेक्ट, आप लिखने की कला आप में विकसित हो गई है, इसलिए दिल से दुआ आपको, बहुत हद तक परिवर्तन आपको दिख गया। ये चीज मुझे बड़ा अच्छा लगता। हाँ थोड़ा और परिवर्तन करना, अभी तो स्टार्टिंग है, धीरे धीरे हो जाएगा परिवर्तन। आप आ जाइएगा ट्रैक पे, ये आंसर खुद ही चीख के बताता कि आप सही ट्रैक पे दौड़ रहे हैं। जितना भी कर रहे हैं मेहनत बहुत कर रहे हैं, लेकिन और ज्यादा बढ़ाना है। एक चलिए अशुद्धियों पे ध्यान रखना, आपको भी शिवम जी दीजिए। नेक्स्ट, ये कौन है, आलोक जी। कोशिश तो बहुत करते हैं आप बेचारे, खड़ा होइए, ऐसे बैठे हैं जैसे लग रहा है बाराती में आए हैं। कोशिश तो आप बहुत कर रहे हैं, लेकिन कुछ सुधार की जरूरत है, और सुधार की जो जरूरत है आपको हमको एक बार ऑफिस से मिलना, आप ऑफिस में हमसे मिलिए। अब आप सोनू जी ये दोनों ऑफिस में आके मिलेंगे हमसे, अभी तो बता ही देंगे। <coughs> जैसे आप लिखे <laughs> जल प्रदूषण, इतना बड़ा लाइनिंग, इसमें पैराग्राफ कहां है, इतना बड़ा चेक करेगा, लग, लग रहा है जैसे कि किताबी भाषा है। आप देखिए अब सर्कल झुका रहा है, यहां देखिए दिख रहा है ना। एक तो ये, और सब में वही काम किए हैं, पूरा स्टोरी की तरह लिखते हैं। स्टोरी की तरह मत लिखिए, स्टोरी की तरह मत लिखिए, फॉर्मेटिंग की तरह लिखिए, पॉइंट वाइज तरीके से लिखिए। अगर नंबर लूटना है सामने वाले से तो सामने वाले की कमजोरी क्या है पहले ये समझिए। इधर देखिए विपुल जी, सामने वाले की कमजोरी, इधर देखिए शिवम जी, सामने वाले की कमजोरी क्या है। अगर कोई आपकी कॉपी चेक कर रहा है तो उसकी कमजोरी बस एक चीज है, फॉर्मेटिंग और पॉइंट बाजी आंसर दीजिए, उसका सबसे बड़ा कमजोरी है।
वो नंबर ऑटोमेटिक आपको दे देगा, बिना मांगे हुए दे देगा। अगर ये दो पेज में फॉर्मेटिंग, इधर देखिए उज्जवल जी, बस अगर ये दो पेज में विथ फॉर्मेटिंग और पॉइंट वाइज आंसर लिखे हैं और इधर से पुष्पा जी छह पेज में लिखी है, तो यकीन मानिए चालीस नंबर का है तो पुष्पा जी को बहुत मिलेगा तो बारह से ग्यारह नंबर मिलेगा, और इनको अगर मिलेगा तो सत्ताईस से तीस नंबर के आसपास मिलेगा। इतना का फासला है, जबकि छह पेज में इनका समय हुआ, इनका दो पेज में हुआ। ये उसका सबसे बड़ा कमजोरी है। आप बोलते हैं ना, वो तो है, ये सुन तो लीजिए, आप बोलते हैं ना इंग्लिश मीडियम वाला हमसे निकल रहा है, इसी में निकल रहा है आगे। और हम Hindi Medium बस स्टोरी लिखने में क्या है, रात दिन सुबह शाम बेचैन और व्यस्त लगे हुए हैं ताकि खुश हो जाए। हमें सेटिस्फेक्शन चाहिए sujeet sir, सेटिस्फेक्शन, हमको सिलेक्शन ही चाहिए। Hindi Medium वाला को बस यही चीज चाहिए, और नतीजा जहन्नुम में जा रहा। देख लीजिए सब लिखने में, सब किसी को नहीं समझ में आ रहा कि लिखना क्या है, बस मिल गया लिखो लिखो। अरे भाई रुक कर देखो तो क्या चाहिए, क्या डिमांड कर रहा है, कितना सप्लाई करना है। कोई मांग रहा पांच रुपए, उसे दस रुपए क्यों दे रहे हो, नहीं जरूरत है उसको। पांच मांग रहा पांच दो। आइए दीजिए उनको। कौन है ये? विवेक कुमार जी। देखिए विवेक जी कहां बैठिए, आलोक जी बैठिए। विवेक जी आपका है, पैराग्राफ बदलिए विवेक जी, है कि नहीं? भूमिका अब अच्छा इंट्रोडक्शन आपका सही हो गया है, अपने से लिखे हैं ना और यूज किए हैं ना, जो भी किए हैं शानदार किए हैं, सब कुछ आपका सही है। थोड़ा सा हैंड राइटिंग को बड़ा कीजिए, हल्का सा बड़ा कर दीजिए, परफेक्ट हो जाएगा। बहुत छोटा है, रहम कीजिए मेरे ऊपर, साठ साल का आप फील कीजिए, हम sujeet sir नहीं है, आपको फील करना कि आयोग में बैठे हुए हैं, प्रोफेसर हैं, साठ साल उम्र हो गया है कि नहीं, और आपके जैसा बाल बच्चा है मेरे पास, तो चश्मा बड़ा बड़ा है तो थोड़ा सा बड़ा लिखिए, हल्का सा ही सीखिए। ये भी है तो खराब नहीं है, लेकिन अगर कोशिश हल्का सा बड़ा हो जाए तो ये परफेक्ट आंसर हो जाएगा। पक दीजिए उनको। राजेश जी कहां? राजेश जी नहीं आए, कौन दे देंगे राजेश जी को कॉपी, क्योंकि फिर खो जाएगा। है कोई? छोड़ दें, चलिए यही रख देते हैं। नेक्स्ट आशुतोष जी लीजिए, फीडबैक तो आपको मिल ही गया है, पकड़िए। ये है शिवम जी, कहां शिवम जी, खड़ा होइए। शिवम टू, देखिए हमारे बच्चों में दिक्कत क्या है, फिर से एक बार और रिपीट करते हैं, Hindi Medium में क्या दिक्कत है, जब वो लिखने लगता है उसको खुद ही पता नहीं होता कितना लिखा जाए। पूरा समा और सीमा, लड़की का नाम नहीं है ध्यान रखना, समा और सीमा। समा मतलब क्या है, जब लिखने लगे आप तो आपको मजा आए और चेक करने वाले को आपसे भी ज्यादा मजा आए, इसको कहते हैं समा, समा बांध देना। प्रेमचंद का गोदान कभी पढ़ो तो फील ऐसा होगा ना शिवम जी कि लगेगा कि इसमें कैरेक्टर हम ही निभा रहे हैं। आप अगर पढ़े होंगे गोदान तो, नहीं पढ़े होंगे तो कोई बात नहीं, सुन के संतोष कर लीजिए, है ना। ऐसा ही फील नहीं होता, लगता ही नहीं छोड़ने का मन करता, लगता उसको पूरा जब तक ना कर ले तब तक छोड़े नहीं, इसको कहते हैं समा। और सीमा का मतलब होता है, इधर देखिए, सीमा का मतलब होता है कि जो आपको दिया गया दो पेज, तीन पेज, सौ शब्द में, दो सौ शब्द में, चार सौ शब्द में, वहां जाके इसको समा कर दें, खत्म, आपका छह सौ शब्द में आंसर है। आप खुद देख लीजिए एक बार। इसका मतलब है कि सुधार की गुंजाइश खत्म होते जा रही है, इसे सुधार कीजिए, दे दीजिए। आशुतोष जी लीजिए, नहीं ये तो पॉलिटी वाला है आपका आंसर। <coughs> चंदन जी <coughs> कहां चंदन जी खड़ा होइए, इनकी कॉपी बड़ी शानदार है, हैंडराइटिंग से लेकर आप देखिए ना, एकदम नपा तुला शब्द जिसको कहते हैं ना प्रयोग करना, एकदम नपा तुला, ज्यादा इधर उधर का खेल नहीं, कोई ड्रामा नहीं, शब्द का सीमा भी कंफर्म है और लिखते भी हैं समा बांध के, और हैंडराइटिंग तो लाजवाब है। आप देखिए ना बड़ा ना छोटा। मिथिलेश जी खड़ा होइए, मिथिलेश जी, इनमें भी सुधार हुआ है। अगर देखा जाए तो इस सप्ताह में अगर किन्हीं के कॉपी में सुधार हुआ है तो मिथिलेश जी के कॉपी में सुधार हुआ सबसे ज्यादा, क्योंकि सप्ताह में किसी न किसी एक स्टूडेंट का सुधार होता है, है कि जो ये थे जब आए थे, जहां से भी आए थे, नहीं बताएंगे, बड़ी ब्रांडेड संस्था से आए थे, अब उनसे आज इनका बड़ा बढ़िया परिवर्तन हो गया। कुछ नहीं आता था, आज के डेट में बड़ा शानदार लिखना शुरू कर दिया। लीजिए दीदी, उठा दीजिए। शिवम जी लीजिए, आप ही का है, दीजिए ना उनका, उन्हीं का है। विवेक जी नहीं नहीं, विकास जी, विकास जी कहाँ है? आप ही विकास जी लगता हो, ये खड़ा।
मिलिए आप, मिलिए हमसे ऑफिस में, पकड़ करिए। एक और है विकास जी का, हाँ ये आपका है, हाँ इसमें है, हाँ इसमें थोड़ा सा है सुधार करने का, थोड़ा स्पष्ट लिखिए, लिखे हैं बड़ा अच्छा, लिखने में कोई कमी नहीं की है, जो चाहिए वो डाले हैं, बस प्रोसेस से अगर डालते ना तो मजा आ जाता। प्रोसेस जैसे अगर ऐसे आपको इधर देखो अंजलि, ऐसे थाली देखे हैं ना, थाली में क्या होता है, रोटी चपाती रखी जाती, रोटी बगल में क्या रखी जाती, सब्जी, उसके बगल में अचार, उसके बगल में हलवा, उसके बगल में आप क्या किए हैं, टेंशन ले लो, सब पारिवारिक माहौल बना के रखे हुए हैं। रोटी है, बगल में रखे हैं सब्जी, सब्जी जो है रोटी में कह रहा मैं भी तुम्हारे साथ हूं बहन, टेंशन मत लो। अचार क्या कर रहा है, आ मीठा अच्छा लगता है, आओ थोड़ा सा हम चिपक जाते हैं किसमें, एक धारा जो बह रही है वो हलवा में जा रहा है, दूसरा धारा जो बह रही है वो सलाद में जा रहा है, तो सलाद तो बर्दाश्त कर लेता है, हलवा क्या खट्टा मीठा लग रहा है, वो अंदर जाने के बाद बता देगा हम क्या है। अब आप समझे, अगर इसको सही तरीके से रखा जाए जिससे कोई किसी में ना टच किया जाए तो one of the best answer है ना। बाकी फॉर्मेटिंग लाजवाब लिखे हैं, लेकिन थोड़ा सा फॉर्मेटिंग को कम कीजिएगा, सारा पॉइंट को लिखने की कोशिश मत कीजिए। हाँ यहां पे नहीं, यहीं पे सुधार करना, आपको वहां मौका देंगे हम। बड़ा जल्लाद आदमी है ये, ये क्या कर रहे हैं, यहां पे तो ऐसे ही लिख देते हैं, जब मेंस में वहां जाएंगे ना तो वहां रगड़ मारेंगे। वाह कॉन्फिडेंस देखो, और ऐसा कॉन्फिडेंस बस sujeet sir के इंस्टीट्यूट में मिलेगा, बाकी दुनिया में कहीं कोई ऐसा बच्चा ही नहीं है। कितना खुश होते हैं, अंदर ही अंदर मुस्कुराते हैं। एक सेकेंड, हाँ चलिए अविनाश जी कहां है, खड़ा होइए अविनाश जी, खड़ा हुए अविनाश जी। ऑनलाइन वाले भी सुनिएगा, ठीक है ना, आज आपकी कॉपी सब चेक होगी। अविनाश आपका है ये, अच्छा बैठिए। लिखे बड़ा शानदार है अविनाश जी, लेकिन गलती हो गई है। इंट्रोडक्शन हमेशा सबसे पहले, फॉर्मेटिंग आप स्टार्टिंग किए। हाँ अभी ऑफिस में मिलिए आप, सब ऑफिस में मिलेगा जिनको जिनको ऑफिस में। ये कौन से महापुरुष है? उज्जवल जी, कहाँ उज्जवल जी? हाँ आ, थोड़ा सा है, जो नए नए लोग आते हैं ना उनमें थोड़ी सी ये दिक्कत हो जाती है, क्योंकि उनको कोई बताता नहीं कैसे लिखा जाए। लिखे हैं परफेक्ट, लाइनिंग भी परफेक्ट दिए हैं, फैक्ट भी दिए हैं, जो चीज चाहिए, जो जरूरत चाहिए इस क्वेश्चन को वो सब डाले हैं, लेकिन वही हौच पौच टाइप से डाल दिया, बस जो मन आया जैसे मन आया डाल दिया। ना कहीं फॉर्मेटिंग है, ना कहीं मैपिंग है, ना कहीं कोई डाटा है, ना इनका निष्कर्ष थोड़ा सा सही है। भूमिका है तो भूमिका लिख कैसे लग रहा है जिसे हमको पढ़ा रहे हैं, भूमिका लिखने का नहीं है, हाँ स्टार्टिंग है, इसलिए इनका दिक्कत। कोई बात नहीं उज्जवल जी, मिलिए ऑफिस में आप, अभी मिलिए ना ऑफिस में, सब ऑफिस में।
अंजलि, थोड़ा सा विस्तृत और करना, हल्का सा इसको डिस्क्राइब करना, ये चीज ध्यान रखना। बाकी परफेक्ट है। मौर्य कला मूर्ति कला के प्रमुख लक्षण, बहुत बढ़िया। कहानी लिखने से बच्चों कई जगह ऐसा लगता है ना, सब कुछ करके लास्ट में क्या करती हो, बर्बाद। हमारा शकल देखिए, इधर देखिए विवेक जी, हमारा शकल देखिए कैसा लगता, सबको प्यार आता है मेरे शकल पे। आ, अगर यहां पे ऐसे रहता, ऐसे करके हम रहते, कैसा लगता देखने में? यही काम ये आंसर में करती है, सब कुछ बढ़िया बना देती है, लास्ट में क्या करती है, उब जाओ हमसे। और ये क्या करती है, स्टोरी लिखना शुरू कर देती है। और जरूरत से ज्यादा स्टोरी लिखना गलत नहीं है, मैं नहीं कहता हूं गलत है, स्टोरी भी स्टोरी तक ही रहे। अगर स्टोरी से पार हो गया तो समझो एवरेज नंबर आ जाएगा, और एवरेज नंबर आया तो इंटरव्यू कॉल नहीं आएगा। दीजिए, ये किनका है जरा बताइए, हमको लगता है ये कोई नए स्टूडेंट है, लिखे बड़ा शानदार है, लगता है पहली बार इनका लिखा हुआ है, लेकिन गजब का लिखे हैं। जरा देखिए ना, शायद लगता है मिथिलेशी जी हैं, सौ शब्द में एकदम नपा तुला लिखे हैं। आप ही का है, लीजिए दीजिए उनको, शायद हरियाणा गए हैं ये। हाँ शिवम जी कहाँ हैं, आप ही का है ना? ये कौन शिवम जी हैं? अच्छा बिहार, वहां से Patna सिटी वाले जो है शिवम जी। भारत छोड़ो आंदोलन में बिहार के आजाद दास्ता की भूमिका कहाँ है? पुष्पा जी, बहुत सुधार आप में भी है पुष्पा जी, हैंडराइटिंग भी जबरदस्त है, बस थोड़ा सा हल्का सा प्रैक्टिस से होगा, घबराने की बात नहीं। भूमिका में काम करना आपको, भूमिका टू दी पॉइंट क्वेश्चन के अकॉर्डिंग दौड़ना चाहिए भूमिका, इधर उधर की बात नहीं। भूमिका में एकदम जितना पूछा गया उसी के अकॉर्डिंग आपको देना होगा। लीजिए, बेहतर है, सुपर। शिवम जी लीजिए, दीजिए, ये आप ही का दीजिए, इनका ध्यान ही कहीं और है, क्या करेंगे बेचारे अपने ही पड़े। ये भी एक डिजर्विंग है कैंडिडेट, अगर इनका पीटी हो गया तो इनका इंटरव्यू कोई नहीं रोकेगा। रानी, नजर ना लगे, शिक्षक का नजर जल्दी लगता है, ये बात है, लेकिन ये डिजर्विंग है, इस ये देंगे रिजल्ट।
अब इसके बीच में छह सात आठ महीना भी बचा हुआ, कुछ उटपटांग वाला काम कर लें तो अलग बात है, जहां पे रात भर कॉल में व्यस्त हो जाए तब तो अलग बात है, लेकिन ये डिजर्विंग है। सबसे बड़ी बात इनमें क्या है, आंसर तो लाजवाब है। राइटिंग देखिए ना, एकदम ना पातुला, कोई एडिटिंग नहीं, कुछ भी नहीं, कोई ओवर राइटिंग नहीं, जितना पूछा गया एकदम परफेक्ट आंसर। कम है, जरूरत से ज्यादा नहीं है, जो है जितना पूछा गया, जहां जरूरत है फॉर्मेटिंग का वहां फॉर्मेटिंग भी एकदम नपातुला। ये नहीं लग रहा है कि हाँ ये पेज भर रही है, जैसे आप लोग है जरूरत से ज्यादा खींच के पेज को भर देते हैं। यहां से देखिए उतना ही जो चर्चा की है उसी का डिस्कशन की है। चार पॉइंट किए हैं, चारों का डिस्कशन, दो पॉइंट है तो दो का डिस्कशन। आप लोग में क्या हो जाता है कभी कभी कि आप छह पॉइंट का करते हैं और डिस्कशन करते हैं तीन ही पॉइंट का, वो निगेटिव ले लेगा आपको। इनका दूसरा मूर्ति कला वाला, ये भी देखिए परफेक्ट आंसर है, दो आंसर लिखी है, दोनों आंसर लाजवाब आंसर है। इनकी कॉपी आपको मौका मिले तो जरूर देखिए। देखिए थोड़ा सा निष्कर्ष पे काम लिखना, क्योंकि निष्कर्ष परफेक्ट नहीं हो पा रहा जो चाहिए हमको। नेक्स्ट पुष्पा जी, चलिए आपका परफेक्ट है, लीजिए। आप कहीं Answer Writing पहले करती थी क्या? खुद से करते थे, इससे झलक रहा। अभी हमको लगता है ये मिला के चौथा या पांचवा Answer Writing होगा। बैठिए, बैठ जाइए, बैठिए आप, बैठिए ना। ये चौथा या पांचवा Answer Writing होगा लिखा हुआ, नहीं? हाँ चार ही मेरे यहां, मेरे यहां लीजिए। ये किनका है? सोनू जी, कहां सोनू जी, खड़ा होइए, मिलिए आप ऑफिस में, मिलिए आप। आप लिखते बहुत हैं, ये आलोक जी आप में एक चीज है, लिखते बहुत हैं, लेकिन आप एक बार हमसे मिल के लिखिएगा। मेहनत करते हैं आप, लेकिन प्रोसेस है आपको करना। दीजिए उनको, हाँ आप ही का है। ये कौन लिखे हैं? विवेक जी। कौन है विवेक? आपका नहीं होगा लगता, आप ही का है, आपका है। हाँ तो खड़ा सीधा सो जाइए, ऐसे हो रहा है झुक के जैसे छाता लगा लिए, बहुत पहले का है। चलिए हाँ दे दीजिए। लो रानी, ये कौन सा हैंडराइटिंग, कौन डॉक्टर का हैंडराइटिंग लिखा अपना नाम? बिंदु जी, कौन है ये? आप ही का क्या? अच्छा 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 अच्छा, अरे आप डेंजरस मनुष्य हैं आप। हैंडराइटिंग एमबीबीएस किए हुए हैं क्या? एमबीबीएस किए हैं आप? हाँ, इसीलिए ऐसा हैंडराइटिंग है इनका। हाँ दीजिए, ये किनका है? शायद, ओ शिट, सॉरी सॉरी, आलोक जी नहीं नहीं नहीं, बहुत परफेक्ट है। उज्जवल राज जी, कहां उज्जवल राज जी? मिलिए, स्टोरी लिखे दीजिए। सबसे ज्यादा उज्जवल जी का ये बारहवां नंबर दे दीजिए, उज्जवल जी का होगा, उनका दीजिए। हाँ अंजलि कहां हो? ये तो परफेक्ट है। पालकला। मिथिलेश जी, अब देखिए इनका हैंडराइटिंग जरा देखिए, अच्छा अच्छा आदमी का दम घुट जाएगा। कॉपी चेक करना सुसाइड कर लेगा, अगर सुसाइड नहीं किया ना तो घर में जाके पत्नी से लड़ाई कर लेगा, या नहीं वो पत्नी भी अगर तो टाइट वाली होगी ना, जो मुंह लग के बोलने वाली होगी, तो बेटी को जाके कूट देगा या बेटा को कूट देगा। पूरी हैंडराइटिंग है, डेंजरस वाला लिखे हैंडराइटिंग, सुधार कीजिए। नालंदा, ये कौन है? हाँ देखो ना, ना अच्छा अविनाश जी, कहाँ अविनाश जी? अच्छा नालंदा के हैं, देखो तो, हाँ बड़ा डेंजरस मनुष्य है। आपको शायद देना है बहत्तरवीं देना है ना, इकहत्तरवीं। अच्छा देखिए कितना लिखे हैं, बस इनको प्रोसेस बताना। ये कौन सा नंबर Answer Writing है आपका? पहला है ना, मिलिए हमसे ऑफिस में। हाँ तो ऑफिस में मिलने बोल तो रहे हैं।